तर यमन में हुथी लड़ाकों ने ट्रेनिंग का एक वीडियो जारी कर अमेरिका और इस्राइल को खुली चेतावनी दे दिये वही हुथी लड़ाके हैं जिनोंने लाल सागर में सूपर पावर अमेरिका की नाक में दम कर रख रहे किसी वज़े से पिछले अपते अमेरिका और बिटिन ने यमन में मौझूद उनके कई ठिकानों पर हवाई हमले कर वहां तबाई मचा दी दिए और उसी के बाद अमेरिका समेत इस्राइल के सभी मददगार देशों को धंकाने के लिए हूथी लड़ाकों ने अपनी ट्रेनिंग का एक वीडियो जारी किया उसमें यमन के एक सुनसान इलाके में आधुनिक हत्यारों से लैस कई हूथी लड़ाके एक इस्राइली कैम्प की तरफ बढ़ते दिखी सेना के किसी ऑपरेशन की तरह हूथी लड़ाकों ने कैम्प के अंदर गुसने के लिए एक हिस्से को पम से उड़ा दिया इसके बाद कुछ लड़ाके अंदर दाखिल हो गए कैम के अंदर तीन टेंट बने थे उनमें एक के बाहर कुछ हूथी लड़ाके पुजिशन लेकर खड़े हो गए अगले ही पल एक ने पैर से उसका दरवाजा तोड़ दिये दरवाजा तूटने के बाद दूसरे लड़ाके ने अंदर लगी इसरेल के प्रधान मंत्री बेनिमिन ने तन्याहू की तस्वीर पर ताबर तोड़ गोलियां चलानी शुरू करती इसके बाद हूथी लड़ाकों ने वहां मौजूद दो लोगों को बंधक बना लिया उन्हें वहां से लेकर निकलने के बाद उन्होंने पूरे कैम्प को ही धमाका कर उड़ा दिया मतलब इस वीडियो को जारी कर उन्होंने ये साफ कर दिया कि वो हमास की तरह इसरेल में गुसकर हमला कर सकते हैं उदर अमेरिका की धंकियों से बेखौफ किम जॉंग उनने एक बार फिर मिसाइल का परीक्षन कर डाला हाला कि उत्तर कोरिया ने ये दावा भी किया कि उसकी ये मिसाइल किसी को नुकसान पहुचाने के इरादे से नहीं बनाए गए लेकिन इस दोरान उत्तर कोरिया ने अपनी इस नई नवेली मिसाइल की ताकत का डंका बजाकर अपने दुष्मनों को च testवणी भी देडाली उत्तर कोरिया की सेना के मताबिक उसकी ये solid fuel hypersonic missile हाजारों किलोमीटर दूर तक हमला करने कि ताकत रखती है और किम जॉंग उन इसे अपनी सबसे घातक और आधोनिक मिसाईल बता रहे हैं। और ये भी साफ कर दिया कि अगर दक्षन कोरिया की मदद के लिए अमेरिका आगे आया तो उसे किम जॉंग उनके साथ ही पुतिन से भी टकराना पड़ सकता है।